बीते दौर में डबल रोल फिल्में खूब बनी हैं। सत्तर के दशक में रमेश सिप्पी एक फिल्म लाए थे जिसमें डबल रोल थी। आपको दिलीप कुमार की फिल्म राम और श्याम तो याद होगी, जो साल उन्नीस सौ सड़सठ में आई थी। इस फिल्म को बड़े पर्दे पर सफलता मिली थी। इसी फिल्म से इंस्पायर होकर सलीम जावेद की जोड़ी ने फिल्म seeta aur geeta लिखी थी। यह फिल्म तीन नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर को रिलीज हुई थी। फिल्म को रमेश सिप्पी ने निर्देशित किया था। फिल्म इतनी हिट हुई कि सिर्फ 40 लाख के बजट वाली इस फिल्म ने करीब 20 करोड़ की कमाई की।